राशन कार्ड वालों के लिए फिर से एक बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी राशन कार्ड है, चाहे वह राशन कार्ड कोई सा भी क्यों ना हो, एपीएल हो, बीपीएल हो या फिर अंत्योदय राशन कार्ड हो, कोई भी आपके पास राशन कार्ड है तो आप इस वीडियो को ज़रूर वॉच करेगा। दोस्तों, आप राशन कार्ड से क्या-क्या लाभ ले सकते हैं उसके बारे में हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने वाले हैं। और दोस्तों, काफ़ी व्यक्तियों को लाभ मिल भी चुका है, उसके बारे में भी हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, आप राशन कार्ड से फ्री मकान प्राप्त कर सकते हैं, free cylinder प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, राशन कार्ड धारकों के बैंक खाते में पैसे भी दिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर किस प्रकार से यह लाभ मिल रहा है और आप कैसे लाभ ले सकते हैं उसके बारे में हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं, तो आप अंत तक बने रहेगा और दोस्तों वीडियो को देखते रहेगा। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, राशन कार्ड धारकों को सरकार की तरफ से डबल लाभ दिया जा रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि राशन कार्ड के अंतर्गत राशन मुहैया कराया जाता है, राशन बांटा जाता है, लेकिन व्यक्तियों को इससे अलग भी लाभ दिए जाते हैं। देखिए दोस्तों, राशन कार्ड से आप कौन-कौन से लाभ ले सकते हैं वह हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। जिन व्यक्तियों के पास राशन कार्ड है उन लाभार्थियों को मुफ्त में मकान मिल सकता है, मुफ्त में एलपीजी सिलेंडर मिल सकता है और दोस्तों और भी कई बड़े लाभ वह ले सकते हैं। लेकिन काफ़ी व्यक्तियों को पता नहीं होता है कि कैसे लाभ लिया जा सकता है। चाहे आपके पास अंत्योदय राशन कार्ड है या फिर बीपीएल कार्ड है, दोस्तों आप आसानी से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि कैसे और कौन इसमें लाभ प्राप्त कर सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अंत्योदय राशन कार्ड धारकों को प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत दोस्तों एक लाख बीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर काफ़ी व्यक्तियों ने प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आवेदन किया है, लेकिन उन तक लाभ नहीं पहुँच पाया है। तो उनको लाभ क्यों नहीं पहुँचा है उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। और आप राशन कार्ड से दोस्तों फ्री मकान कैसे ले सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन व्यक्तियों की कि जो व्यक्ति पहले से ही आवेदन किए हुए हैं और उनको अब तक लाभ नहीं मिला है। काफ़ी व्यक्ति तो ऐसे हैं जिन्होंने दोस्तों 2018 में आवेदन किया था या फिर 2019 में आवेदन किया था, लेकिन उनको अब तक भी लाभ नहीं पहुंच पाया है, उनको लाभ नहीं मिल पाया है। तो आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत दोस्तों जब लाभ दिया जाता है लाभार्थियों को, तो उनकी सबसे पहले जांच पड़ताल की जाती है कि वह इस लाभ के लिए पात्र हैं या फिर अपात्र हैं, क्योंकि सरकार का मकसद है कि यह लाभ उन्हीं व्यक्तियों को दिया जाए जो इस योजना के पात्र हैं, जो गरीब हैं, उन्हीं व्यक्तियों को लाभ दिया जाए। दोस्तों मकान बनाने के लिए एक लाख बीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। साथ ही साथ जो व्यक्ति पहाड़ी क्षेत्र में रहते हैं उनको एक लाख तीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। अब दोस्तों राशन कार्ड वालों को क्यों लाभ मिल सकता है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी व्यक्तियों को दोस्तों राशन कार्ड के अंतर्गत लाभ मिल चुका है और काफ़ी व्यक्तियों को अब दूसरी किस्त भी दी जा रही है, दूसरी किस्त जारी की जा रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि राशन कार्ड वालों को क्यों यहाँ पर लाभ मिल रहा है। अगर आपके पास अंत्योदय राशन कार्ड है या फिर बीपीएल राशन कार्ड है और आपने अंत्योदय या फिर बीपीएल राशन कार्ड के जो अनुक्रमांक होते हैं, जो नंबर होते हैं, आप कह सकते हैं डिटेल्स अगर आप राशन कार्ड की देते हैं, फिलअप कराते हैं अपने फॉर्म में, तो दोस्तों आपकी जांच पड़ताल ज़्यादा नहीं की जाती है, क्योंकि जब आपका राशन बनाया जाता है तो दोस्तों यह उन्हीं व्यक्तियों का राशन कार्ड बनाया जाता है जिनकी जांच पड़ताल होने के बाद ही लाभार्थियों को राशन कार्ड बनाया जाता है। तो इसमें ज़्यादा जांच पड़ताल नहीं की जाती और उनको जल्द ही लाभ दिया जाता है। तो दोस्तों काफ़ी ऐसे व्यक्ति हैं जिनको यह लाभ मिल रहा है। और आपको बताना चाहेंगे कि मकानों में जो लाभ सरकार की तरफ से दिया जाता है वह तीन किस्तों में दिया जाता है। पहली किस्त साठ हज़ार रुपये दी जाती है और दूसरी किस्त भी दोस्तों यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे, सॉरी, यहाँ पर जो पहली किस्त दी जाएगी वह चालीस हज़ार रुपये दी जाएगी जब आप अपने मकानों को शुरू करते हैं, नींव नींव भरते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आपके मकान की छत डलनी होती है तब आपको चालीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं और उसके बाद तीसरी किस्त आपको जब दी जाती है तब आप यानी कि जब आपकी दोस्तों लिपाई पुताई होती है चालीस हज़ार रुपये तब दिया जाता है। इस प्रकार से लाभार्थियों को एक लाख बीस हज़ार रुपये तक का लाभ दिया जाता है। अब दोस्तों इसी प्रकार से आप प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत मुफ्त में एलपीजी गैस कनेक्शन भी ले सकते हैं, क्योंकि यह आईडी के तौर पर भी राशन कार्ड को यूज किया जाता है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है या फिर कोई भी आईडी प्रूफ नहीं है तो आप वहां पर अपने राशन कार्ड को उपयोग में ला सकते हैं, अपने राशन कार्ड को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ दोस्तों कई बड़े राज्यों में घोषणा भी की गई है कि महिलाओं को एक साल में दो एलपीजी गैस सिलेंडर दिए जाएंगे और यह एलपीजी सिलेंडर दोस्तों मुफ्त में ही बांटे जाएंगे। यह होली और दीपावली पर फ्री गैस सिलेंडर देने की घोषणा सरकार द्वारा की गई है। आप सभी को पता है। या फिर दोस्तों हम आपको बता दें कि 24 अक्टूबर को दीपावली है और दीपावली पर ही आपको एक एलपीजी गैस सिलेंडर दिए जाएंगे। हालांकि काफ़ी व्यक्तियों को होली पर लाभ नहीं मिल पाया है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी व्यक्तियों को पता ही नहीं चल पाया है कि उनके जो सरकार द्वारा ऐलान किया गया था वह लाभ मिल भी रहा है या नहीं। तो आप दीपावली पर अलर्ट रहेगा, क्योंकि दीपावली आने ही वाली है। तो दोस्तों आप अलर्ट रहेगा और महिलाओं को यह लाभ जरूर दिलवाइएगा। लेकिन ध्यान रहे कि यह लाभ केवल उन्हीं महिलाओं को मिलेगा जिन्होंने फ्री कनेक्शन लिया हुआ है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला के अंतर्गत आवेदन लिया हुआ है, सॉरी कनेक्शन लिया हुआ है, उन्हीं को यह लाभ दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको कोई भी सवाल सवाल कर सकते हैं, आप सवाल आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट करिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और उसका लाभ आप प्राप्त कर सकें। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं अपने स्टूडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।